तो ये देखिए मेडिकल कॉलेज चौराहा है और इधर आप जब रकाबगंज की तरफ जाएंगे तो ये बीच में जो सफ़ेद बिल्डिंग है दाहिने हाथ पे फ़कीर मोहम्मद की कोठी, और ये ब्राउन कलर की जो बिल्डिंग है ये लाइफ केयर डायग्नोस्टिक, और इन दोनों के बीच से वो देखिए पतली सी गली जो उतर रही है, जो ढाल है वो सीधे आती है Fazil kite centre. Hello friends, welcome back to my YouTube channel VM Lucknow kites. और दोस्तों मैं हूं राजेश, और आज का वीडियो जो है मैं kite शॉप का वीडियो नहीं लेके आया हूं, कुछ डिफरेंट वीडियो है। ये बहुत सारे यहाँ मांझे लगे हुए हैं, बारह के बंडल हैं और इधर देखिए छः बंडल छः के हैं, छः रील के छः और अभी इसमें आएंगे छः रील के मांझे, बारह रील के बारह हो जाएंगे, और वो है तीन तीन छः तीन नौ तीन बारह तीन पंद्रह जो बंडल है ये है बारह रील के।
अभी छः बंडल और छः के आएंगे इसमें।
चलिए, और इधर ये जो पतंगों का कलेक्शन लगा हुआ है तो हम लोग फाजिल भाई से जुड़े हुए हैं। फाजिल भैया नमस्कार। गुलजेब भाई हैं, VICKY के नाम से जाने जाते हैं और शाहजहांपुर के रहने वाले हैं, और ऐसा कई बार से Fazil kite center से जुड़े हुए हैं गुलजेब भाई, और लगातार कुछ ना कुछ खरीदते रहते हैं आपसे,
शाहजहाँपुर। और लगातार इनका जो है माल जाता ही रहता है, महीने में दो बार इनका माल जाता जाता है। छोटा पैकेट बड़ा पैकेट करके बनवा।
काफ़ी बड़ा शौक करते हैं और इस समय प्रेजेंट टाइम पे नहीं है अपने शहर में, शायद इंडिया से बाहर है कहीं, लेकिन फिर भी स्टॉक उनका जा रहा है।
जी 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 जी, स्टॉक जाता रहता है उनका।
तो ये बता रहा है कि कितना ज़्यादा इनको शौक है। पहला आर्टिकल जो है गुलजेब भाई का जो आर्टिकल है, एक तरफ से शुरुआत करते हैं, कौन कौन से आर्टिकल जा रहे हैं उनके पास।
जी जी जी, ये देखिए सम्राट,
रिजवान अली का सम्राट जी,
ये अपने भाई सिटियाबाज डॉन नंबर वन जसीम खान वाले जी।
<laughs> डॉन नंबर वन जसीन खान, दो दो आर्टिकल हो गए हैं। ये किसका है?
कासिम रजा
कासिम रजा की डोर है जी।
जी।
सुपर तेजस है और जुबेर बेग का।
जी, जुबैर बेग का जी। अभी इनकी दो चरखियाँ जो है एजाज बेग की भी डलनी है, वो कलर बन के आ जाए फिर वो डलेगी, ठीक है।
अच्छा, एएमआर का शिकारी नंबर वन। जबरदस्त शौक है, इतने सारे आर्टिकल जा रहे हैं और ये पहली बार नहीं है, ये ऐसे कई बार जाते रहते हैं।
अरे भैया कुछ नहीं है अभी तो। जी जी, जाते रहते हैं, मुस्तकिल जाते रहते हैं
और भी है, ये कौन सा है? क्लासिक अजीम इम्तियाज।
क्लासेस जी
तो मैं एक ऐसे दिखा रहा हूं कि कौन कौन से आर्टिकल देखिए उन्होंने मंगाए हैं अपने लिए शौक के लिए। खूंखार ड्रैगन जो हमने पिछली बार देखा था, काफी बढ़िया आर्टिकल था जी।
जी जी, ये कल मैंने वीडियो में दूसरी वीडियो में देखा मैंने
और देखिए अब मैं ऐसे दिखा दूं, हसीन भाई लल्ला भाई की डोर है। और ये कौन सा आर्टिकल है?
जी। ये वो लखनऊ का शिकारी, अवध की पहचान लखनऊ का शिकारी
अवध की पहचान लखनऊ का शिकारी निजाम खां।
निज़ाम खान।
और एक और सुपर तेजस है इधर। तो ऐसे अभी और इसमें एजाज बेग भी जुड़ जाएंगे।
अभी बहुत। अभी एजाज बेग भी जुड़ जाएंगे और भी कारीगर हैं।
और ये छः रील के आर्टिकल हैं
ये छह रील के हैं। इसमें आमिल हुसैन है और भी बहुत से कारीगर है। अभी जो इनका अयान का टॉप स्टार टेन स्टार की छः छः की डोरें आ रही हैं, वो सब अभी लगना है इसमें।
जी, इसमें जुड़ जाएंगी। तो ये मैं सिर्फ स्टॉक दिखा रहा हूँ, इसलिए ये प्राइस आपको पता है सबको। आप लोग फाजिल भाई से जुड़े हुए हैं लगातार।
भाई छतों वाला नॉर्मल आइटम आशिक अली उस्ताद।
<laughs> आशिक अली उस्ताद जी,
जी जी।
ये आप देखिए सब आशिक अली उस्ताद के कंकौवे जा रहे हैं गुलजेब भाई के लिए।
GULZEB भाई के लिए। उर्फ VICKY भाई उनका नाम है।
और अभी मैं आपको ये पूरा अमाउंट बताऊंगा कि लगभग ये एक बार का जो है खाली उन्होंने कितने पैसे खर्च किए हैं इस शौक के लिए।
जी जी। जी जी। बहुत इसमें बहुत डिजाइन है, बहुत मतलब सब अलग अलग कलर के, ये सब आशिक अली उस्ताद के।
जी, सब आशिक अली ब-, बड़े मेकर और अलग अलग डिज़ाइन।
जी। जी जी। और जी।
जी, ये वाला किसका है?
ये मेरे भाई बॉम्बे वाले सरफराज भाई, इनका कलेक्शन तो मैं वीडियो में दिखा चुका हूँ आपको।
सरफराज भाई भी जो आप लोग जानते हैं। और हमारे जो है, ये देखिए ब्राउन कलर की patang कितनी खूबसूरत है patang, बहुत ही बेहतरीन patang है। सर गुलजेब भाई देखिए बहुत खूबसूरत पतंगे जा रही हैं आपके पास, और मुझे उम्मीद है कि जब आपके पास बैग पहुंचेगा तो जब आप देखेंगे तो आपको भी मज़ा आने वाला है।
ये सब कलेक्शन मैं दिखा ही चुका हूँ सरफराज भाई का।
हम्म, ये, ये देखिए जो हट-, इधर उठाइए ये patang, जो इसमें जो ये लगाई गई है, मांग लगाई गई है, वो कागज़ भी बहुत बेहतरीन है।
जी जी। ये सब मैं कलेक्शन आपको दिखा चुका हूँ वीडियो में।
जी, हम पिछले वीडियो में दिखा चुके हैं, हम आज जो स्टॉक जा रहा है मैं वो जी
बहुत डिजाइन है इसमें, डिजाइन ही सब अलग अलग है, सब अलग अलग बने हुए हैं।
छोटा सा वीडियो रहेगा, बस जल्दी से आपको दिखा देना है कि गुलजेब भाई जो सामान जा रहा है वो वाली किसकी है।
जी। जी।
देखिए आशिक अली, ये हो गए सरफराज भाई मुंबई के, ये आशिक अली LUCKNOW के, और ये जो है बब्बी बाबू कानपुर।
ये जी। बब्बी बाबू कानपुर वाले,
बब्बी बाबू भी हमसे जुड़े हुए हैं और देखिए खूबसूरत काम करते हैं, क्या बढ़िया काम है पतंगों में, सजावट भी बहुत अच्छी करते हैं। जो लोग बड़े पौनों के शौकीन हो वो सब जो है यहीं पे ही है। बब्बी बाबू, सरफराज सब बड़े गोल्फर में। और ये जरा सितारा दिखाइए एक, जैसा हमारे उस्ताद बनाते हैं, कोशिश की गई है। और प्राइस जो है कुछ खास नहीं है, सब छतों वाला आर्टिकल है।
सब छतों वाला है, बिल्कुल सब छतों के लिए बना ही है भाई।
फाजिल भैया सही कह रहे हैं ना? बिल्कुल सफाई देखिए पतंगों में बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, ये देखिए।
सबसे एक अच्छी चीज इनकी patang हमने ये लगी, देखिए प्लेन patang है और प्लेन patang की खूबसूरती देखिए खाली।
जी जी जी, बहुत बढ़िया लग रही है, मैं खुद ही कह रहा हूँ ये बात, बहुत ही खूबसूरत patang लग रही है जी।
टूर्नामेंट साइज है जी।
टूर्नामेंट साइज है, patang खूबसूरती देखिए क्या बढ़िया पतंगे हैं।
बहुत बढ़िया। तो फाजिल भाई एक चीज़ बताइए, ये सब पतंगे आपने स्पेशली बनवाई हैं उनके लिए?
नहीं, स्पेशली बनवाई उनको। देखिए पतंग बन के आती है, मैं फोटो भेजता हूँ सेलेक्ट करके उनका बक्सा में रख दिए जाते।
अच्छा ओके। तो जो पतंगे आपके पास आती हैं उसमें से वो सिलेक्ट करके जो निकाल लेते हैं फोटो के जरिए, तो यानी इसका मतलब ये सब पतंगे आपके पास मिलती रहती हैं।
जी सेलेक्ट करके रखते रहते। जी जी मिलती रहती है, अभी माल आ ही रहा है इसका तो।
अगर आपको भी ये पतंगे चाहिए हो, इसीलिए मैं दिखा रहा हूँ। अगर आप लोग पहली बार जुड़े हैं vm lucknow kites से, तो ये कोई भी पतंग चाहिए होगी, फाजिल भाई का नंबर रहेगा, आप लोग डायरेक्ट फ़ोन कर सकते हैं।
जी ये देखिए मेरे शंकर उस्ताद के हाथ की पतंग है,
देखिए बड़े उस्तादों में है, उस्ताद शंकर हैं, लखनऊ के मेकर हैं।
सब पुरानी पतंग रखी हुई है, समझ लीजिए ओल्ड पतंग जो है, ओल्ड का कलेक्शन हम आपको दिखा रहे हैं यहाँ से।
जी जी। तो चौथे मेकर हो चुके हैं ये जो शंकर दादा हैं।
जी चौथे में अभी इनकी कुछ पतंग इनकी नाम वाली बन रही है, कुछ पतंग इनकी सरफराज भाई और भी बना रहे हैं, वो भी बन के आने वाली है भाई।
जी बहुत बढ़िया। और देखें क्या है,
पतला भी चल रहा है।
यहाँ सब छतोई वाला रहेगा ऐसे शौकीनों के लिए। इधर हमारे देखिए छतों वाला आर्टिकल मैं दिखाई देता हूँ।
ये बबलू भाई।
जबरदस्त धूम मचा रखी बबलू भाई ने।
जी
लखनऊ मोहिनीपुरवा के बेहतरीन मेकर हैं और बहुत कम बनाते हैं। इनके कंकौवे मिलना ही एक जो है बहुत मुश्किल काम है।
जी जी
और सब रखे हुए पुराने सीके हुए पंक कंकौवे।
सब देखिए ओल्ड पे हैं ज़्यादातर।
जी।
ये दामोदर उस्ताद हैं।
अच्छा, ये दामोदर मुरादाबाद के।
जी जी ये बबलू उस्ताद के हैं कंको में।
जी
अभी इनका काफ़ी कलेक्शन अभी अधूरा रह गया है।
जी।
ये देखिए राजा
मुरादाबाद।
जी पुराना कलेक्शन है अजंता कागज पे, सब टोटल अजंता पे है जी।
जी। टोटल अजंता। हम्म, ठीक है।
ये देखिए इनके ये दामोदर उस्ताद के, इसमें सब कुछ गार्डदार कंको भी बबलू उस्ताद के सब।
जी।
और फिरोज भाई के ये देखिए जवाबी गार्ड पर पतंग है, फिरोज लखनऊ के मेकर है।
फिरोज, लखनऊ के फिरोज भाई हैं। और देखिए सब वो कलेक्शन है, फिरोज भाई, बबलू भाई, दामोदर और ये आशिक अली उस्ताद, सारे सरफराज भाई, जितने नाम है सब चुने हुए मेकर के हैं।
दामोदर राजा, आशिक उस्ताद, सरफराज भाई, जग्गी बाबू जी,
मतलब टॉप क्वालिटी जिनकी, जिसमें टॉप मेकर्स में नाम आता है, वही मेकर हैं ये सारे। और सब बड़े फर्मे हैं सारे, टूर्नामेंट साइज,
सब बढ़ते टूर्नामेंट साइज के।
कोई भी वैसा खींचतान वाला छोटे फर्मे का नहीं मिलेगा।
जी चलिए और आगे बढ़ते हैं। हम समझ गए ये सारे जो है टूर्नामेंट वाले और मुरादाबाद के मेकर हैं।
बस बस ज़्यादा नहीं करता नॉर्मल अभी कुछ माल आ भी नहीं पाएगा तो उसका फ़ोटो बन भी नहीं पाएगा।
<laughs> अभी आप लोग ये भी जानेंगे कि अच्छा
ये जी ये अद्धी है। जी ये अद्धी में देखिए इनके ये अद्धी पहन का की।
फहीमुद्दीन की अद्धी है।
जी जी।
जी, दिल बना रहता है बीच में।
जी ये पूरा कलेक्शन ये जी जी।
ये पूरा इन्हीं का ही है, फहीमुद्दीन का। और ये वाला किसका है?
और ये ये आपके वही एक डाकू नहीं है डाकू मंगल सिंह जो पप्पू भाई मेरे।
डाकू मंगल सिंह।
जी यूनी के हाथ के पास अद्धिया है।
आपने नाम बहुत अच्छा दिया है भाई फाजिल भाई, डाकू मंगल सिंह।
<laughs> अबे जी।
ये सारी पतंगे डाकू मंगल सिंह की है और बढ़िया नाम दे दिया है फाजिल भाई ने।
जी जी। ये जो है सब उन्हीं के पप्पू भाई के हाथ की।
बुरा ना मानिए भाई, पप्पू भाई प्लीज़, ये जो हम लोग हंसी मजाक चल रहा है।
अरे वो बहुत अच्छी मेरी उससे वो दूसरी बात है वो।
और पप्पू भाई है मोहिनीपुरवा के मेकर।
जी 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 जी। ये इनकी अद्धी है ये।
जी जी, ये सारा अद्धी का है।
जी अद्धी है ये। जी।
और वो वाली काली वाली,
वो तालिब की अद्धी है एजेड के नाम से।
अच्छा एम तालिब मुरा,
एम तालिब। वही वाला मसला है भाई देखिए मोहर मोहर वाला
ठीक ठीक, हम समझ गए, ये हमने पिछली बार दिखाया था, मोहर वाली बात दिखाई थी।
मोहर वाली।
तो चलिए, ये बेचारे जो है हमारे गुलजेब भाई के पास जा रही हैं और वो सब जानते हैं, जो अच्छे शौकीन हैं उनको सब पता है। एम तालिब की पतंगे जा रही हैं। यानी अब देखिए मैं आपको बताता हूँ, एम तालिब हो गए एक नंबर, रानू भाई हो गए दूसरे नंबर पे, आशिक अली उस्ताद तीन नंबर पे, शंकर दादा चार नंबर पे, बब्बी बाबू पाँच पे, सरफराज भाई छः पे, बबलू भाई सात और उसके नीचे दामोदर आठ, राजा नौ और फहीमुद्दीन दस,
रानू जी। बब्बी बाबू सरफराज भाई दामोदर राजा जी फिरोज भाई जी
फिरोज भाई जी। तो ऐसे देखिए बहुत सारे मेकर हैं यहाँ पे। अब ये बताइए, और उधर मांझों में भी मैंने देखा है काफ़ी सारा स्टॉक है।
जी जी
शॉर्ट में दिखाना चाहता था, कोई अगर ये सब पतंगे आपसे चाहेगा तो उसको मिल जाएंगी,
जी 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 मिलेंगी। उनका भी कलेक्शन बन जाएगा सबका बन ही जाएगा।
सबको मिल जाएगी सारी पतंगे। और ये बताइए, ये जो जितने मांझे लगे हैं, अगर कोई हमारा वीडियो देख रहा होगा उसको शिकारी नंबर वन चाहिए या ड्रैगन खूंखार ड्रैगन चाहिए,
जी जी। ये तो सब दुकान पे लगा ही हुआ है भैया मेरे।
सारा स्टॉक Fazil kite center पे लगा हुआ है। कोई भी मांझा इसमें से आपको चाहिए होगा रीजनेबल प्राइस पे मिलेगा। vm lucknow kites ना बताइएगा, नहीं तो पचास रुपए बढ़ा देंगे फाजिल भाई।
नहीं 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 ऐसा कुछ नहीं आप बताइएगा भाई वो तो मजाक की बात थी ऐसा कुछ नहीं है वो तो मजाक वाली बात थी।
<laughs> तो मैं जानता हूं फाजिल भाई का नेचर जो है बहुत बढ़िया है। आप लोग एक बार बात ज़रूर करिएगा, जो भी प्राइस होगा बहुत ही रीजनेबल दाम पे आपको जो भी मांझा चाहिए हो वो सब मिलेगा। तो फाजिल भैया, ख़त्म करने से पहले
जी। सौ पतंगे सब्बू की डलनी है।
शब्बू भाई की, तो अब आप लोग ये जो बंडल लगे हैं ये सब आप लोग जानते हैं कितने कितने के हैं, और ये पतंगों का प्राइस आप सबको पता है कि कितने कितने की पतंगे आती हैं, तो आप लोग जान रहे होंगे कि लगभग कितना बड़ा अमाउंट जा रहा है।
जी। पचपन साठ रुपए की पतंग मिलेगी। जी।
और ऐसा जो लोग, कुछ लोग और भी जुड़े हैं फाजिल भाई से, एक अभी मैंने आपके देखे थे, एक और आपके कस्टमर थे, वो भी ऐसी बड़ा बड़ा वो
जी। जी जी। बस वो ऐसे ही उनका देखिए बैग पैक रखा हुआ है।
जी,
कल ड्रैगन का माल आया था ड्रैगन में भी उन्होंने काफी बंडल निकाला।
और बहुत सारे लोग लगातार मंगाते रहते हैं आपसे, मैं जानता हूँ इधर स्टॉक आता है उधर चला जाता है।
जी जी।
कम प्राइस पे, कम मार्जिन पे। हमें लगता है कभी कभी फाजिल भाई आप बहुत कम मार्जिन लेते हैं।
भाई जब कभी कभी ऐसा भी होता है कि कोई कोई चरखी पे जो है कुछ भी नहीं मिलता है, डाम टू डाम जाती, कुछ कुछ पतंगों पे भी ऐसा होता है। अभी एक दिन आपने देखा था जी जी जी
मैं सामने खड़ा था, मैं बताने वाला हूँ, आपने बिना मतलब जिस रेट पे मुझे लग रहा आई थी उसी रेट पे देनी पड़ी।
वो उसी रेट पे देनी पड़ी थी। अब एजट की पतंग थी, हमने आपको दिखाई थी कि पंद्रह रुपए की आई है, पंद्रह रुपए की बेचनी पड़ी थी।
जी कभी कभी ऐसा होता है।
ऐसा हो जाता है भाई कभी। कुछ उसमें मेकरों की भी गलती होती है कि भाई क्वालिटी आपने घटा दी तो दुकानदार क्या करे, दुकानदार को तो समेटना है कम।
जी, और आप लोग इसीलिए मैं कह रहा हूँ Fazil kite center से जुड़िएगा। और मैंने पिछली बार कहा भी था कि आप लोग अगर फाजिल भाई से सामान खरीद रहे हैं तो आप लोग कहीं और फ़ोन करके पूछ लिए, तब आपको पता चल जाएगा कि फाजिल भाई के प्राइस कितने बेहतरीन हैं। तो चलिए जुड़े रहिए VM lucknow kites से, नीचे लाइक का बटन है उसको ज़रूर जुड़ा बता दबाइएगा।
GULZEB भाई जो है मेरे, जी GULZEB भाई है मेरे ये, जी जी VICKY के जी
जी, सारा कलेक्शन GULZEB भाई का है, VICKY भाई के नाम से जाने जाते हैं, SHAHJAHANPUR के हैं और आप तक स्टॉक पहुंचेगा। GULZEB भाई प्लीज़ अगर वीडियो देखिएगा तो कमेंट करके ज़रूर कुछ ना कुछ बताइएगा।
जी जी जी।
तो फाजिल भैया शुक्रिया बहुत बहुत।